हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. और आज मैं जिस मूवी को एक्सप्लेन करने वाली हूँ उसका नाम है CELLAR. ये हॉरर thriller movie साल 2022 में रिलीज हुई थी और अगर हम इसकी रेटिंग की बात करें तो इसकी IMDb rating 5.3 stars out of 10 है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा मूवी एक्सप्लेनेशन वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ से मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें मेरा वन के सब्सक्राइबर फैमिली पूरा करने के लिए। तो देर नहीं करते और बढ़ते अपने मूवी एक्सप्लेनेशन की ओर। तो मूवी के स्टार्टिंग में हम एक ओल्ड एंटिक मेंशन को देखते हैं जहां पर एक फैमिली रिसेंटली शिफ्ट हुई थी, जिनमें से हम पहले ब्रायन वुड्स और उसके छोटे बेटे स्टीवन को देखते हैं और फिर कुछ देर बाद हम ब्रायन की वाइफ कियारा और उसकी टीनेज डॉटर एली को भी देख पाते हैं। कियारा को तो वो मेंशन बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है, लेकिन एली को वो घर बिल्कुल अगली और हॉन्टिंग लगता है। और घर में एंटर होते ही घर में मौजूद प्रीवियस ओनर के पेंटिंग्स भी उसे सिनिस्टर और क्रीपी लग रहे थे और उसे तो वो घर बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। लेकिन स्टीवन काफ़ी खुश होता है अपने नए कमरे से जो उसके फादर ब्रायन ने उसके लिए ऑर्गेनाइज किया था, उसके लिए एक प्ले रूम की तरह जिसमें उसके वीडियो गेम्स, बुक्स वगैरह सब मौजूद थे। लेकिन शायद एली और उसके पेरेंट्स में बिल्कुल भी नहीं जमती थी क्योंकि शायद वो उसे समझने में असमर्थ थे। ये सब अक्सर टीनेजर्स के साथ में होता रहता है कि जब बच्चे टीनेजर्स हो जाते हैं, पेरेंट्स उनके लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं निकाल पाते उनकी दुविधाओं को दूर करने के लिए, और इसलिए टीनेज में सारे बच्चे चिड़चिड़े हो जाते हैं अकेले पड़कर। हालांकि एली के फादर उस वक्त उसे हर कमरा दिखाकर उसे चीयर अप करने की कोशिश कर रहे थे और तभी एली की नज़र पड़ती है CELLAR की ओर, जिसे आप तहखाना भी समझ सकते हैं, जिस कमरे के अंदर पूरे घर का मेन पावर सप्लाई होता है। और एली जब उसके अंदर देखने के लिए जाती है, उसे वो जगह बहुत ही ज़्यादा गंदी लगती है। और उसी क्षण जब एकाएक सब लोग बाहर आ जाते हैं, एली कमरे के अंदर ही बंद हो जाती है और वो तब अंदर ही फंसी रह जाती है और दरवाज़ा खुलता ही नहीं। तब एली को उस वक्त ऐसा फील हो रहा था कि जैसे उसके सिवाय और भी कोई CELLAR में मौजूद था जो उसके करीब आने की कोशिश कर रहा था। इसलिए एली बिल्कुल से डर जाती है और वो ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा पीटने लगती है खोलने के लिए। तब किसी तरह ब्रायन उस दरवाजे को चाबी की मदद से खोलता है और तब बाहर आते ही एली गुस्से में कहने लगती है कि उसे इस घर में बिल्कुल भी नहीं रहना, लेकिन वो बेचारी जाती भी कहाँ, और वो इसके बाद अपने कमरे में जाकर अपना सामान अनपैक करने लगती है। और तभी कियरा आकर एली को ये बताती है कि रात में वो दोनों इमरजेंसी मीटिंग अटेंड करने के लिए जा रहे हैं और वो कपल तब सोशल मीडिया प्रमोशन बिजनेस में इन्वॉल्व थे, जिससे उन्हें बहुत बड़ा प्रॉफिट होने वाला था। इसलिए कियरा तब एली को स्टीवन का ख्याल रखने के लिए बोलकर वहां से चली जाती है। हालांकि एली उस वक्त अकेले घर में रहना बिल्कुल भी नहीं चाहती थी और वो अपने ओल्ड फ्रेंड्स को बहुत ही ज़्यादा मिस कर रही होती है। और कियरा के जाने के बाद एली जब अपने फ्रेंड से बात कर रही होती है, स्टीवन आकर उसे अचानक से डरा देता है और एली को बहुत ही ज़्यादा तंग करता है। तब एली को मजबूरन कियरा को फ़ोन करके स्टीवन को डटवाना पड़ता है और तब जाके स्टीवन थोड़ा शांत होता है।
लेकिन एली सोच में पड़ जाती है कि स्टीवन को वो गोट का स्कल कहाँ से मिला जिससे उसने एली को डराया था। तब स्टीवन उसे एक सीक्रेट चैम्बर के अंदर लेकर जाता है, जहाँ से उसे वो स्कल मिला था जो उसके प्ले रूम में मौजूद था और वो चैम्बर स्ट्रेंज क्रीपी चीज़ों से भरा पड़ा था और उसमें एक ग्रामोफोन भी मौजूद होता है एक रिकॉर्ड के साथ। और एली जब उसे प्ले करती है, उसमें से एक आदमी की आवाज़ उसे सुनाई देती है जो मैथमेटिकल इक्वेशन रीड कर रहा होता है और उसके बाद वो नंबर काउंट करने लगता है। तब एली उसे बंद करके स्टीवन को सुला देती है और खुद कमरे में टीवी देखने लगती है। और तभी कुछ ही देर बाद घर के अंदर एक तेज हवा का झोंका आता है और बारी बारी घर की पूरी लाइट्स चली जाती हैं और इस तरह से लाइट्स जाने की वजह से एली बहुत ज़्यादा डर जाती है क्योंकि पूरे घर में अंधेरा हो जाता है। इसलिए वो कियरा को कॉल करके उसे उसके बारे में बताती है। तब कियरा उसे सेलर में जाकर फ्यूज को चेक करने के लिए बोलती है, जबकि एली में इतनी हिम्मत बिल्कुल भी नहीं थी उस इंसिडेंट के बाद से। लेकिन जब कियरा एली को स्टीवन का वास्ता देती है कि स्टीवन अकेले ही कमरे में डर जाएगा, तब एली हिम्मत करके वहां पर जाती है और एली को हिम्मत देने के लिए कियरा उसे काउंट करने के लिए बोलती है। और जबकि सेलर में सिर्फ दस ही सीढ़ियाँ होती हैं, एली अनस्टॉपेबल काउंट करते ही चली जा रही थी। और क्योंकि एली और कियरा फोन से कनेक्टेड थे, कियरा उसकी काउंटिंग की आवाज़ को सुन पाती है और उसे सुनकर वो बिल्कुल डर जाती है। और तब कियरा और ब्रायन दोनों घर वापस लौट आते हैं। लेकिन जब वो घर लौटकर सेलर को चेक करते हैं, एली ना तो उन्हें वहां पर मिलती है और ना ही पूरे घर में। उसके बाद तब वो लोग पुलिस की हेल्प लेते हैं उसे ढूंढने में, फिर भी उन्हें एली कहीं भी नहीं मिलती। और कियरा को तो पूरा विश्वास था कि एली के साथ में कुछ तो बुरा हुआ है, लेकिन ब्रायन को लगता है कि शायद वो उसे नाराज थी, इसलिए वो घर छोड़कर चली गई। लेकिन कियरा एली को ढूंढने की हर मुमकिन कोशिश कर रही थी और स्टीवन भी एली को लेकर बहुत ही ज्यादा उदास था। और कियरा जब पुलिस के पास जाती है तो कियरा को ये पता चलता है कि एली को सोशल मीडिया पर बहुत ही ज्यादा बुली किया जा रहा था, जिस वजह से वो बहुत ही ज्यादा उदास थी। और पुलिस भी हर मुमकिन कोशिश करती है हर जगह की कैमरा बस स्टॉप पर चेक करके और लोगों से पूछताछ करके भी, लेकिन उन्हें एली के बारे में कोई सुराग नहीं मिलता। और वो भी तब सोचने लगते हैं कि शायद वो तंग आकर कहीं भाग गई होगी, क्योंकि उसने ऐसा पहले भी किया था। और कियरा को तब वहां से खाली हाथ वापस लौटना पड़ता है। लेकिन जब वो घर वापस आती है, वो मेंशन के हेडिंग्स पर एनग्रेव्ड कुछ वर्डिंग्स को देखती है और उसके बारे में वो इंटरनेट पर खोजती है और साथ ही में एली के बारे में भी कि एली ने अपने पैर पर एक टैटू बनवाया है जिसमें लिखा हुआ था नो गॉड्स नो मास्टर, जिस गुस्ताखी के लिए वो अपने माँ से बहुत डर रही थी क्योंकि वो गॉड पर विश्वास नहीं करती। जिसके बाद कियरा जब वापस से सेलर में जाती तब वो नोटिस करती है कि सेलर के हर स्टेप पर वन टू नाइन नंबर्स एनग्रेव्ड है और लास्ट के स्टेप पर एक लॉन्ग मैथमेटिकल इक्वेशन एनग्रेव्ड है और दीवारों पर कुछ क्रीपी स्कल्स के जैसे पेंटिंग्स बने हुए थे। इसलिए वो दूसरे दिन इन्वेस्टिगेटर्स को बुलाती है जिसके बाद हम यहाँ पर ये जान पाते हैं कि ब्रायन ने वो घर ऑक्शन में खरीदा था और उस घर के इकलौती वारिस ने उसे बेचा था क्योंकि वो बूढ़ी हो गई थी और उसे अपने मेडिकल बिल्स पे करने थे क्योंकि वो बीमार रहती थी। और ब्रायन को जब इसका प्राइस सस्ता लगा तब उसने लपक के घर खरीद लिया और उसके बारे में उसे पता भी नहीं किया और यही उसकी सबसे बड़ी गलती थी। और वो इन्वेस्टिगेटर उस क्रिपी पेंटिंग के बारे में कुछ भी नहीं जान पाते। लेकिन उसी रात कियरा बाथरूम से किसी लेडी की आवाज़ सुनती है जो काउंटिंग्स कर रही होती है और कियरा तब उस आवाज़ को फॉलो करते हुए वापस से CELLAR में पहुंच जाती है और तभी CELLAR के अंदर मौजूद स्टीवन का प्ले बॉल उसके पैरों से टकराकर सीढ़ियों से नीचे गिर जाता है। लेकिन कियरा उस बॉल की आवाज़ से अंदाज़ा लगाती है कि वो बॉल बहुत ही ज़्यादा नीचे जाकर गिरा है और CELLAR में ढूंढने पर भी वो नहीं मिलता। और सुबह कियरा हर दरवाजे के ऊपर बने कुछ सिंबल्स को देखती है जो उसे बहुत ही ज़्यादा वियर्ड लग रहे होते हैं और जब वो उसके बारे में ब्रायन को बताती है वो इन सब चीज़ों पर ध्यान ही नहीं देता और इसीलिए कियरा उस मेंशन के प्रीवियस ओनर के बारे में पता करती है और उन सिंबल्स के बारे में वो पता करने के लिए अपने कॉलिग को दे देती है, जो एक साथ कनेक्ट करने पर लेवाइथन का सिंबल निकल कर आता है। और लेवाइथन के बारे में कहा जाता है कि लेवाइथन एक लार्ज सी मॉन्स्टर है या फिर सरपंट भी हो सकता है, जिसका उल्लेख हिब्रू के बाइबल में किया गया है, जो एक ज्यूइश माइथोलॉजिकल क्रीचर है। और तभी कियरा का मूड अचानक से घूमता है और वो ग्रामोफोन के रिकॉर्डिंग को चालू कर देती है। इस वजह से स्टीवन के साथ स्ट्रेंज चीजें होना शुरू हो जाते हैं उसके प्ले रूम में और तब उसके कमरे का वो सीक्रेट चैम्बर अचानक से खुल जाता है और स्टीवन तब काउंटिंग करते हुए उसके अंदर चला जाता है। लेकिन कियरा स्टीवन के काउंटिंग्स को सुन लेती है और भला स्टीवन के कमरे में पहुंचकर वो सही समय पर उसे बचा लेती है। लेकिन कुछ देर बाद जब वो उस घर के ओनर के बारे में पता कर रही होती है, जिसका नाम होता है जॉन फैथस्टन, जो एक फेमस मैथमेटिशियन होते हैं और उनके काम को उस वक्त बहुत ही ज़्यादा सराहा गया था और लोगों का मानना था कि उनकी फैमिली की मिसिंग होने का कारण उनके ऑकल्टिज्म प्रैक्टिसेस की वजह से हुआ होगा। मतलब कि एली पहली व्यक्ति नहीं थी जो मिसिंग थी, इसके पहले फैथस्टन की पूरी फैमिली मिसिंग हो गई थी। तभी वापस से लाइट्स चली जाती हैं और कीरा स्टीवन की आवाज़ CELLAR से आते हुए सुनती है, लेकिन जब वो CELLAR की की होल से झांकती है तब उसे उसमें से एक डेविलिश आइज दिखाई देती है जो असलियत में स्टीवन की आवाज़ में बोल रहा था, क्योंकि स्टीवन तो बाहर ही खड़ा था। तब कियरा वापस से CELLAR में जाती है उसे चेक करने के लिए और तभी CELLAR का डोर वापस से स्टक हो जाता है और कियरा का फोन भी गिर जाता है और वो भी ढूंढने पर नहीं मिलता। तब स्टीवन अपनी पूरी कोशिश करता है डोर को चाबी से खोलने के लिए, लेकिन वो नाकाम ही रहता है और इस दौरान कियरा उस ईवल की प्रेजेंस को अपने पास महसूस कर पाती है और बिल्कुल से सहम जाती है। और तभी सही समय पर ब्रायन घर आकर पहुंच जाता है और कियरा को बचा लेता है। और दूसरे दिन कियरा अपने सवालों का जवाब ढूंढने के लिए पहुंच जाती है मैथमेटिशियन के पास, उसी इक्वेशन के साथ जो CELLAR के स्टेप पर लिखा हुआ था।
और वो तब उस इक्वेशन के बारे में बताता है कि वो इक्वेशन एल्केमिस्ट द्वारा इन्वेंट किया गया था। और वो कहता है कि वो इक्वेशन ऑलमोस्ट इनकम्प्लीट इनकेंटेशन जैसा है, मतलब हम मंत्रा भी समझ सकते हैं, जो एक अलग डायमेंशन की उपस्थिति को दर्शाता है। और वो प्रोफेसर आगे उसे बताता है कि यह सेम इक्वेशन बेल्जियम के एक घर में भी पाया गया था और वहाँ की फैमिली भी उसी तरह से स्ट्रेंजली मिसिंग थी, जिसका आज तक पता ही नहीं चला। लेकिन जब वो इन सारी जानकारियों के साथ वापस से घर आती है और ब्रायन से ये सारी बातें शेयर करती है, तब ब्रायन इसकी बातों पर विश्वास नहीं करता और वो उल्टा उसे ही अंधविश्वासी कहता है और उस पर गुस्सा भी करता है कि इससे उसके बेटी के खोने का क्या कनेक्शन है। और बहस करते करते वो दोनों जब सेलर तक पहुंच जाते हैं, यहाँ दूसरी ओर स्टीवन वापस से सीक्रेट कैबिन की तरफ अट्रैक्ट होने लगता है और सेलर में जब कियरा और ब्रायन की बहस ज़्यादा गंभीर हो जाती है, कियरा वहां से बाहर आ जाती है और ब्रायन तब गुस्से में हथौड़े से उस एनग्रेव्ड इक्वेशन को तोड़ने लगता है, जिसमें से एक मेटेलिक साउंड आता है जो ग्रामोफोन को ट्रिगर कर देता है और वो तब अपने आप ही बजने लगता है। और स्टीवन तब उस चैम्बर में एली की एक झलक को देखता है और वो तब डर के मारे चिल्लाने लगता है क्योंकि एली एली जैसी लग ही नहीं रही थी। और तब सही समय पर ब्रायन और एली आकर स्टीवन को बचा लेते हैं और उन्हें तब एली का फोन उसी चैम्बर में मिलता है और उस फोन को देखकर तब ब्रायन को भी थोड़ा थोड़ा कियरा की बातों पर यकीन होने लगता है। और इस इंसिडेंट के बाद कियरा दूसरे दिन पहुंच जाती है जॉन फेदरस्टन की बेटी रोज के पास और रोज आज तक इस सदमे से उभर नहीं पाई थी, जिस वजह से वो ज़्यादा कुछ बोल भी नहीं पाती। लेकिन कियरा जब उसे सारी बातें बताती है और उसकी हेल्प मांगती है अपनी बेटी को ढूंढने के लिए, तब रोज़ कियरा से बात करती है और वो तब उसे सारी बातें बताती है कि उसके फादर ने एक दूसरे डायमेंशन का पोर्टल ओपन किया था अपने मैथमेटिकल जीनियस दिमाग को लगाकर एक स्पेसिफिक इक्वेशन को इस्तेमाल कर सिर्फ अपने बेटे के इलनेस को क्योर करने के लिए, जब साइंस उसके बीमारी को ठीक नहीं कर पाया। और तब मिस्टर फेथरस्टन ने डेविल के साथ में डील करी और अपना इस मेंशन को baphomet के एक डेन की तरह बना दिया, मतलब वो कभी भी उसमें से आ जा सकता था अपने शिकार को ले जाने के लिए। लेकिन मिस्टर फेदरस्टन को यह नहीं पता था कि baphomet उसके साथ में धोखाधड़ी करेगा और उसने उसके बेटे को कभी जिंदा ही नहीं किया और वो तो पूरी परिवार को ही निगल गया। और यहाँ दूसरी ओर ब्रायन भी अब उन सिंबल्स को कनेक्ट करके उनके बारे में इंटरनेट पर खोजता है। तब उन सारे सिंबल्स को कनेक्ट करने पर वो एक star shape satanic pentagram symbol निकल कर आता है और ये सिंबल एक्चुअली में डीमन baphomet का होता है, जो हेल का एक गेट कीपर था, जो एक ancient evil है और ये घर उसी के हिसाब से बना हुआ था। और यहाँ दूसरी ओर स्टीवन का वो टॉय ड्रोन सेलर में अपने, अपने आप उड़कर पहुंच जाता है सिर्फ स्टीवन को वहाँ बुलाने के लिए, और स्टीवन भी तब उसके पीछे सेलर तक पहुंच जाता है। और तब कियरा को फेथरस्टोन की कॉलेज मिस्टर इरविन स्क्रॉडिनर के थियोरी के बारे में याद आता है, जिस थियोरी का नाम होता है the cat in the box, कि जब तक हम बॉक्स को नहीं खोलते तब तक हमें ये नहीं पता चलेगा कि कैट जिंदा है या मर चुकी है।
और तब तक हम उस कैट को अधमरी समझकर चल सकते हैं। और ये थियोरी एली पर भी अप्लाई होता है। और कियारा भी तब ये समझ चुकी थी कि हेल का वो पोर्टल तभी खुलेगा जब वो फेदरस्टन की इक्वेशन और काउंटिंग की आवाज़ सुनेगा। लेकिन कियारा के स्टेप से गड़बड़ हो जाती है, क्योंकि रिकॉर्डिंग चालू होते ही सेलर में टॉय के पीछे गया स्टीवन आगे की काउंटिंग करने लगता है और उस वक्त उसका टॉय मिल भी जाता है। लेकिन हम तब baphomet को वहाँ पर मौजूद देखते हैं, जिसे देखकर स्टीवन जैसे ही चिल्लाता है, ब्रायन और कियारा उसे ढूंढते हुए CELLAR में पहुँच जाते हैं, लेकिन उन्हें वहाँ पर स्टीवन नहीं मिलता, पर उसका वो ड्रोन वहाँ पर मिल जाता है। और कियरा भी तब ये मान चुकी थी कि स्टीवन भी अब उनके हाथ से निकल गया है। लेकिन कुछ देर बाद जैसे ही स्टेप से वो खोया हुआ बॉल गिरता है, वो लोग फिर से स्टीवन की काउंटिंग की आवाज़ सुनते हैं और लकीली स्टीवन उन्हें मिल जाता है, लेकिन उसका शरीर आग की तरह तप रहा होता है। और तब उसे ठंडा करने के लिए कियरा जैसे ही उसकी टी शर्ट को उतारती है, वो उसके चेस्ट पर भी वही सैटेनिक पेंटाग्राम को देखती है। और पॉजेस स्टीवन तब कहता है कि उसने बीस्ट को देखा है और बस उसी वक्त उसका शरीर अकड़ने लगता है और तब वो फिर से काउंटिंग शुरू कर देता है और इस बार वो उल्टी गिनती गिनना शुरू करता है। तब कियरा ब्रायन को बुलाती है स्टीवन को संभालने के लिए, लेकिन ब्रायन भी पॉजेस्ट हो चुका था और वो भी स्टीवन की ही तरह उल्टी गिनती गिन रहा होता है। और जैसे ही वो एक बोल का पूरा करता है, वो कहता है कि बस वो आ गया। और तब दरवाजे से तेज हवा निकलने लगती है। तो कियरा किसी के भारी कदमों की आवाज़ सुन पाती है और वो तब डर के मारे अपनी जान बचाने के लिए छुपने की कोशिश करती है, लेकिन जैसे ही वो सन्नाटा देखकर बाहर निकलती है, baphomet उस पर अटैक कर देता है। लेकिन कियरा बुद्धिमानी से उसे कमरे के अंदर बंद करके सेलर की ओर भागने लगती है एली के लिए, जहाँ पर वो इस बार लंबी सीढ़ियों को देख पाती है जो टनल के अंदर थी और उसे तब वहाँ पर दरवाजा दिखाई देता है, जिसमें से बाहर निकलने के बाद वो लाखों करोड़ों की संख्याओं में लोगों को लाइन में खड़ा हुआ देखती है, जो बिलियंस और ट्रिलियंस में गिनती गिन चुके थे। और तब उसी भीड़ को देखकर कियरा हिम्मत हार जाती है, क्योंकि इतनी बड़ी भीड़ में एली का मिलना नामुमकिन था, क्योंकि सब ऑलमोस्ट एक ही जैसे डल, रूखे, बेजान और अधमरे से लग रहे थे। लेकिन तभी कियरा की नज़र पड़ती है एली के पैर में बने उस टैटू पर, और वो तब एली को घसीटते हुए लेकर वहां से निकल आती है। हालांकि एली ट्रांस में थी और उसे ये भी याद नहीं होता कि कियरा उसकी माँ है। और जैसे ही वो दोनों सेलर की डोर से सक्सेसफुली बाहर निकल आते हैं, वैसे ही सारी लाइट्स ठीक हो जाती हैं और एली भी होश में आ जाती है और स्टीवन और ब्रायन भी ठीक हो जाते हैं। इसलिए सब खुशियां मनाने लगते हैं कि वो बच गए। और कियरा तब इसके बाद अपने फैमिली के साथ उस घर में एक पल भी नहीं रुकना चाहती थी, लेकिन जैसे ही वो फ्रंट डोर को खोलती है बाहर जाने के लिए, तो वो बाहर का नज़ारा देखकर शॉक्ड रह जाती है, क्योंकि वो देखती है कि वही सेलर वाली सारी सीढ़ियाँ जो हेल की तरफ जा रही होती है वहाँ पर मौजूद थी। और तब एली, स्टीवन और ब्रायन फिर से पॉजेस्ड हो जाते हैं और काउंटिंग शुरू कर देते हैं और वो सेलर की तरफ बढ़ने लगते हैं। और कियरा भी तब ये समझ चुकी थी कि वो सब अब कभी वहाँ से बाहर नहीं आ सकते, और इसलिए शायद फेदरस्टन की बेटी रोज ने उससे ये कहा था कि सेलर ही उस हेल का पोर्टल नहीं है, बल्कि वो पूरा घर ही हेल का पोर्टल है। के बाद अंत में हम कियरा को भी काउंटिंग करते हुए सुनते हैं। और रही बात रोज की सर्वाइवल की, तो हो सकता है कि वो कभी CELLAR में ना एंटर हुई हो और शायद इसीलिए वो जिंदा बच गई हो। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.